Hello Frnds, आज इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूं आपके दिसंबर 2018 टर्म एंड एग्जामिनेशन से जुड़ी हुई रिजल्ट की एक बहुत बड़ी अपडेट। दोस्तों, इसके अलावा June 2019 में अपने जो एग्जाम्स में अपीयर कर रहे हैं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए भी एक खास नोटिफिकेशन। सो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप में से जो भी स्टूडेंट्स जिन्होंने यहाँ पे थर्टी सेकेंड कॉन्वोकेशन के लिए अप्लाई किया था, उन सभी स्टूडेंट्स को उनके मोबाइल पे या फिर उनके ईमेल आईडी पे ignou की तरफ से मेलिंग एंड मैसेजिंग स्टार्ट कर दिया गया है। सो आपने अगर अप्लाई किया है तो आप अपना मोबाइल और मेल्स चेक करते रहिएगा। दोस्तों, दिसंबर 2018 टर्म एंड एग्जामिनेशंस के रिजल्ट की यहाँ पे आज एक बड़ी अपडेट इसलिए मैं बोलना चाह रहा हूँ क्योंकि आपके जो नॉर्मल रिजल्ट्स हैं उन्हें भी लेटेस्ट 27 मार्च को अपडेट कर दिया है। इसके अलावा आप में से जो भी स्टूडेंट्स जिन्होंने यहाँ पे रीवैल्यूएशन ऑफ आंसर स्क्रिप्ट्स या फिर रीवैल्यूएशन ऑफ रिजल्ट के लिए अप्लाई किया था, उनके रिजल्ट की पहली अपडेट ignou की साइट पे अपडेट कर दी गई है। आप अपना रीवैल्यूएशन का रिजल्ट चेक करने के लिए नॉर्मल जो पेज है ignou का, इसी में ही आप रिजल्ट्स के सेक्शन को क्लिक करके और नेक्स्ट पेज में आ जाएंगे। आपको यहाँ पे काफ़ी अलग-अलग ऑप्शंस नज़र आ रहे हैं, इन्हीं में आपको रीवैल्यूएशन को सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप इसे क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पे रीवैल्यूएशन दिसंबर 2018 न्यू इसे क्लिक करना है। आप इसे क्लिक करके और अपने रिजल्ट के पेज में आ जाएंगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, status as on March 27 2019, revaluation results December 2018। आप में से जो भी स्टूडेंट्स जिन्होंने यहाँ पे रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई किया था, वो सभी स्टूडेंट्स अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। दोस्तों, हो सकता है कि आप में से काफ़ी स्टूडेंट्स का रिजल्ट यहाँ पे अभी तक डिक्लेयर नहीं हो पाया होगा, क्योंकि रीवैल्यूएशन के रिजल्ट में जब आप अपना यहाँ पे रीवैल्यूएशन के लिए फॉर्म फिलअप करके और अपने इवैल्यूएशन सेंटर में भेजते हैं, वहाँ पे पहुँचने के बाद में मिनिमम 45 डेज के बाद में आपका रिजल्ट यहाँ पे ignou की साइट पे डिक्लेयर किया जाता है। दोस्तों, बड़ी अपडेट इसके अलावा इसलिए भी मैं बोल रहा हूँ क्योंकि जिन स्टूडेंट्स का यहाँ पे 27 को रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है, आपके रिजल्ट के साथ साथ आपके ग्रेड कार्ड को भी यहाँ पे लेटेस्ट 27 मार्च को अपडेट कर दिया गया है। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं current grade card status as on March 27 2019। जी हाँ दोस्तों, आप जैसा यहाँ पे स्टेटस में देख पा रहे हैं कंप्लीटेड, इसी तरीके से आपके सभी सब्जेक्ट्स के सामने अगर कंप्लीटेड लिखा हुआ है, मतलब आपका यहाँ पे सभी सब्जेक्ट में आप पास हो गए हैं। अगर किसी स्टूडेंट के यहाँ पे स्टेटस में not completed लिखा हुआ है तो उसके क्या-क्या रीजंस हो सकते हैं, उसके लिए आप मेरा वीडियोस देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अभी बात करते हैं June 2019 में जो भी स्टूडेंट्स अपने टर्म एंड एग्जाम्स के लिए अपीयर कर रहे हैं उनके लिए एक बड़ी नोटिफिकेशन ये है कि आपके असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है, जिसे पहले 31 मार्च रखा गया था, उसे अभी बढ़ा करके और 15 मई कर दिया गया है। लेकिन ignou की ऑफिशियल वेबसाइट पे इस तरह का कोई भी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। जैसे ही कोई नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा, मैं आपको जल्दी से इन्फॉर्म करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। आप में से काफ़ी स्टूडेंट्स को अभी तक कुछ एसएमएस या मेल्स मिल चुके हैं आपके असाइनमेंट के रिगार्डिंग, लेकिन यहाँ पे आप अपने असाइनमेंट्स के साथ-साथ इस बात को बिल्कुल भी ना भूलना कि आपको अपने टर्म एंड एग्जाम्स के लिए एग्जाम फॉर्म के लिए लास्ट डेट 31 मार्च 2019 ही है। आपको यहाँ पे अपने टर्म एंड एग्जाम्स के लिए एग्जाम फॉर्म की लास्ट डेट को एक्सटेंड नहीं किया गया है। आप अपना टर्म एंड का एग्जाम फॉर्म फिलअप करने के लिए अपने असाइनमेंट वाले क्वेश्चन में यस और नो वाले ऑप्शन में यस को सेलेक्ट करके और अपना एग्जाम फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये थी मेरी तरफ से एक इन्फॉर्मेशनल वीडियो। अगर आपको पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो please subscribe my channel and press this bell icon. Thank you friends, keep watching Tips Guru.